हेलो आपके साथ शेयर करें हैं एक बहुत ही हेल्दी, इजी और इंस्टेंट डोसा रेसिपी तो आएए बनाते हैं हाई प्रोटीन डाल कीनुवा डोसा सबसे पहले हम लेंगे एक कप येलो मूंग डाल वनफोर्ट कप कीनुवा और वनफोर्ट कप ही ब्राउन राइस अब इन्हें अच्छे से धो कर एक कप पानी आड़ करेंगे इस रेसिपी में हमें दाल को भिगोने की जरूरत नहीं है इसलिए हम इसे डैरेक्ट ही मिकसर जार में पीस लेंगे आड़ करेंगे दो से तीन हरी मिर्च 3x4 इंच अद्रक का टुकड़ा एक चोटी के टोरी हरा धनिया स्वादनुसार नमक वन टी स्पून जीरा और अब इससे मिकसर जार में आदा कप पानी डाल करके फाइन पीस लेंगे फिलिंग के लिए हम लेंगे 100 ग्राम पनीर और उसे हातों से क्रम्बल कर लेंगे लेंगे 1x4 cup चॉप्ट प्याज साथी एड़ करेंगे 1x4 cup चॉप्ट टमाटर एड़ करेंगे स्वादनुसार नमक साथी एड़ करेंगे 1 टी स्पून काली मिर्च पाउडर हम यहाँ पे कास्ट आरन का तवा यूज कर रहे हैं डोसा क्रिस्पी बनाने के लिए हम सबसे पहले इसे ओल से ग्रीस करेंगे और उसके उपर थोड़े से पानी के छीटे डाल कर तवे को पल्टे की मदद से क्लीन करेंगे डोसा बैटर को गरम तवे पर फैलाएंगे और डोसा थोड़ा पकने के बाद उस पे 1 टी स्पून घी लगाएंगे और लीजे हमारा खस्त मस्त डोसा रेडी है यह डोसा बनाने में जितना क्विक है उतना ही टेस्टी भी है प्लेटिंग के लिए डोसे के बीच में फिलिंग डाल कर सॉस या चटनी के साथ सर्व करें रेडी रहिएगा क्योंकि इस डोसे की डिमार्ण आपको घर पर रो जाने वाली है अगर आपको हमारे शेयर किये गए विडियो अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं